पाठक्रम सात, भूकंप। लेखक जवाहरलाल नेहरू। 15 जनवरी 1934 का तीसरा पहर था। इलाहाबाद में अपने मकान के बरामदे में खड़ा, यानी सायबान या मकान की दीवार से लगी हुई जगह जिसकी छत खंभों पर टिकी हो में खड़ा किसानों से मैं कुछ बात कर रहा था। यकायक यानी अचानक मेरे पैर लड़खड़ाने लगे मतलब डगमगाने लगे। मैंने पास के खंबे का सहारा ले लिया। दरवाजे के किवाड़ भड़बड़ाने लगे और बराबर के स्वराज भवन से, जिसके खपरे
यानी खपरेल।
छत से नीचे खिसक रहे थे, खड़खड़ाहट की आवाज़ आने लगी। मेरी मौसी ने कुछ दूर से चिल्लाकर मुझे मकान के बाहर दौड़ आने के लिए कहा। मैंने भूकंप को कोई गंभीर यानी ध्यान देने योग्य बात नहीं समझा। ऐसा अनुभव हुआ कि भूचाल यानी भूकंप के धक्के काफ़ी देर तक जारी रहे और बाद में बंद हो गए। उस वक्त हम नहीं जानते थे और ना इसका अंदाज ही कर सकते थे कि ये दो तीन मिनट बिहार और अन्य स्थानों के लाखों आदमियों के लिए कितने घातक यानी जानलेवा या विनाशकारी साबित हुए होंगे। उस शाम को कमला और मैं कलकत्ता के लिए रवाना हो गए और हम बिल्कुल बेखबर अपनी गाड़ी में बैठे हुए उसी रात को भूकंप पीड़ित यानी मुसीबत में फंसे हुए प्रदेश के दक्षिण हिस्से में से होकर गुजरे। दूसरे दिन इधर उधर से कुछ समाचार आने शुरू हुए। हमको इस वज्रपात यानी भारी आपत्ति या संकट का कुछ कुछ आभास होने लगा, यानी संकेत मिलने लगा। कलकत्ता में हम कवि रविंद्रनाथ ठाकुर से भेंट करने के लिए शांति निकेतन पहुँचे। कवि से मिलना हमेशा आनंददायक था। लौटते हुए हम राजेंद्र बाबू के साथ भूकंप पीड़ितों की सहायता के प्रश्न पर विचार करने के लिए पटना ठहरे। वह अभी जेल से छूटकर आए ही थे। उन्होंने पीड़ितों की सहायता के गैर सरकारी काम, यानी जिसका संबंध सरकार से ना हो वह काम में सबसे आगे कदम रखा।
भूकंप हुए पूरे सात दिन हो चुके थे। इमारतों के खंडरों, यानी मकानों के अवशेष का दृश्य बड़ा मार्मिक मतलब दिल पर असर करने वाला और रोमांचकारी यानी डरावना था। जो लोग बच गए थे, वे दिल दहला देने वाले मतलब डराने वाले या भयभीत करने वाले अपने अपने अनुभवों के कारण बिल्कुल घबराए हुए और भयभीत हो रहे थे। इलाहाबाद की भूकंप सहायक समिति ने मुझे भूकंप पीड़ित इलाकों यानी क्षेत्रों या प्रदेश में जाने के लिए कहा और वहाँ भूकंप पीड़ितों की सहायता के लिए मुझे नियुक्त किया। मैं अकेला ही चल पड़ा और दस दिन तक उन ध्वस्त यानी गिरे हुए और नष्ट भ्रष्ट इलाकों में घूमा। सुबह के पाँच बजे से लगभग आधी रात तक हम लोग चलते ही रहे थे। कभी दरारों वाली यानी धरती के फटने से बनी जगह वाली टूटी फूटी सड़कों पर मोटर में जा रहे हैं, जहाँ पुल गिरे पड़े थे या जहाँ ज़मीन की सतह में फ़र्क यानी अंतर आ जाने से सड़क पानी में डूब गई थी। शहरों में ढेर के ढेर खंडरों और टूटे हुए मकानों, सड़कों का दृश्य बड़ा हृदयस्पर्शी यानी दिल को छूने वाला था। इन सड़कों की बड़ी बड़ी दरारों में से पानी और रेत ज़ोर से निकले थे, जिससे असंख्य यानी अगणित या अनगणित मनुष्य और जानवर बह गए थे। उत्तर भारत के मैदानों पर, जिनको बिहार का बाग कहा जाता था, उजड़ेपन यानी बर्बादी और विनाश की छाप लगी हुई थी। मीलों तक फैली हुई बालू रेत, पानी के बड़े बड़े तालाब और विशाल गए दरारों और छोटे छोटे असंख्य ज्वालामुखी के से मुँह बन गए थे, जिनमें से बालू रेत और पानी निकला था।